नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूँ। मैं हूँ अमोल और आज हम लोग कुछ तो कमाल की चीज़ सीखने वाले हैं। मेरे ख्याल से हर एक कंप्यूटर यूज़र को, जो भी कंप्यूटर इस्तेमाल कर रहा है, उसे ये चीज़ मालूम होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि बहुत बार क्या होता है, हमें online conference अटेंड करनी होती है, ऑनलाइन इंटरव्यू देना होता है, ऑनलाइन चैटिंग करनी होती है, या फिर कोई भी ऑनलाइन क्लासरूम अटेंड करना होता है। तो जो दो इंपॉर्टेंट चीज़ें वो हमारे पास शायद से मिस होती है या फिर हमारे पास नहीं होती, वो है एक webcam और दूसरा होता है कोई तो एक ऑडियो डिवाइस। ये दो चीज़ें नहीं होने की वजह से हम लोग बहुत दिक्कत में आ जाते हैं, परेशानी में आ जाते हैं। तो हमारे पास एक ऐसा डिवाइस है जो ऑलमोस्ट हर एक आदमी के पास, हर एक पर्सन के पास होता ही है, वो है हमारा एक स्मार्टफोन, android phone. तो android phone हम सब के पास होता है, तो हम लोग एंड्रॉयड का इस्तेमाल एज अ webcam और एक ऑडियो डिवाइस की तरह कर सकते हैं। वो किस तरह से कर सकते हैं वही आज हम लोग सीखने वाले हैं। तो आपके जो भी online conference, chatting, classroom के प्रॉब्लम्स है वो आज सॉल्व हो जाएंगे। आज के बाद ये दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। तो आपको क्या करना है, दो software आपको इंस्टॉल करने हैं। एक ऐप इंस्टॉल करना है जो कि आपके मोबाइल में रहेगा और एक software रहेगा जो आपके कंप्यूटर में, यानी कि पीसी में, लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप कंप्यूटर में इंस्टॉल करना है। तो चलिए पहले मोबाइल का काम कर लेते हैं। तो मोबाइल में आपको सिंपल क्या करना है, तो एक प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद एक ऐप आपको सर्च करना है जिसका नाम है ड्रॉइड। ओके, यहाँ पे आ चुका है DroidCam wireless webcam. Okay, so यहाँ पे ये इंस्टॉल करना है आपको। इसका चाहे तो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो सिंपली इंस्टॉल कर दीजिएगा। ये ऐप जो है बहुत लोगों ने इस्तेमाल किया है, करीब करीब फाइव मिलियन लोगों ने इसे इस्तेमाल किया है, यानी कि फिफ्टी लैक्स पीपल इसे यूज़ कर रहे हैं। बहुत ही काम की चीज़ है। तो ये एक हम लोग इंस्टॉलेशन के लिए रख दिया है। साथ ही साथ तब तक हम लोग क्या करेंगे, तो एक ऐप, एक software आपको जो कंप्यूटर में इंस्टॉल करना है उसे भी हम लोग इंस्टॉल कर देते हैं तब तक, जो कि है, जिसका वेबसाइट है Dev47apps dot com. Okay, तो ये वेबसाइट में जाना है, इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप जो मोबाइल में ऐप इंस्टॉल करने वाले हो वहाँ पे उसका लिंक आ जाता है। तो ठीक है, यहाँ पे हम लोग ने वो साइट विजिट कर दिया है। नीचे आओ, नीचे आपको दो क्लाइंट मिलेंगे, एक रहेगा आपके विंडोज़ के लिए और दूसरा अगर आप लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल कर रहे हो तो आप ये जो software है लिनक्स में भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन हम लोग फिलहाल विंडोज़ बेस सीख रहे हैं, तो यहाँ पे विंडोज़ के लिए जो क्लाइंट है वो डाउनलोड करेंगे। सिंपल क्लिक करना है, फिर आपको दो ऑप्शन मिलने वाले हैं, एक तो एंड्रॉयड बेस्ड सपोर्ट में आपको मिलेगा क्लाइंट और दूसरा जो है आईओएस और एंड्रॉयड दोनों को सपोर्ट करने वाला है। तो आप दोनों में से कोई भी इंस्टॉल करो, कुछ प्रॉब्लम नहीं, लेकिन फिलहाल यहाँ पे मैं एंड्रॉयड सपोर्ट है वही इंस्टॉल कर रहा हूँ। सो क्लिक कर देना है, साइड बाय साइड ये इंस्टॉलेशन के लग जाएगा। यहाँ पे डाउनलोड कर देते हैं।
तो चलिए फिर से आते हैं हम लोग हमारे मोबाइल पे। ये ऐप जो है इंस्टॉल हो चुका है, अब पूछ रहा है ओपन के लिए। सो यहाँ पे ओपन कर देते हैं। ओपन होने के बाद आपको एक नॉर्मल विंडो आने वाला है, जो कि आपको इंस्ट्रक्शन यहाँ पे बताया दिया जाएगा। सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये पूरा इंस्ट्रक्शन है, आप उसे रीड कर सकते हो, लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि आज के लेक्चर में ये सब कुछ मैं खुद आपको बताने वाला हूँ। तो सिंपल गॉट इट पे क्लिक कर देना। उसके बाद आपको परमिशन के लिए पूछा जाएगा। डेफिनेटली हम लोग इसका अगर एज अ ऑडियो और वीडियो डिवाइस इस्तेमाल करें तो परमिशन भी देना होगा। तो यहाँ पे अलो करेंगे, ऑडियो के लिए भी अलो करना है, ठीक है। सो अलो कर दिए। ये जो स्क्रीन है आपके सामने रहने वाला है, जिसमें आपको पता चलेगा कि आपका वाईफाई आईपी क्या है और आपका DroidCam पोर्ट क्या है, जो कि फोर सेवन फोर सेवन है, और आपका आईपी जो है one nine two one six eight one dot one zero one करके। तो चलिए अभी हम लोग आते हैं हमारे कंप्यूटर software के पास। यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है, फोल्डर्स में जाके इसे ओके, तो यहाँ पे इंस्टॉल करना है आपको। डबल क्लिक करके ओपन कर देता हूँ। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा है, इसलिए ओवरराइट के लिए पूछ रहा है, यस कर दो और इस तरह से इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा। बहुत ही आसान सा इंस्टॉलेशन है, आप उसे कंप्लीट कर सकते हो। यहाँ पे मिनिमाइज़ कर देता हूँ, क्लोज, ओके, यहाँ पे मिनिमाइज़ कर देता हूँ। मैंने जो डेस्कटॉप आइकॉन जो है वो हाइड कर रखा है, उसे शो कर देता हूँ। ओके, शो हो गया। ये देख रहा है, ये जो है इंस्टॉल हो चुका है, आपके डेस्कटॉप पे उसका आइकॉन आ चुका है। यहाँ पे सिंपल आपको डबल क्लिक करना है, ठीक है। तो इस तरह से कुछ विंडो आपके सामने आने वाले हैं, जिसमें तीन मेथड है। आप अपना डिवाइस जो है, यानी कि आपका android phone किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हो, एज अ वाईफाई से आप कनेक्ट कर सकते हो, या फिर यूएसबी से कर सकते हो, या फिर आप उसे सर्वर आईपी दे के भी कॉन्फ़िगर कर सकते हो। लेकिन सबसे आसान तरीका है कि यहाँ पे हम लोग वाईफाई थ्रू यूज़ करेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पे डिवाइस आईपी में आपको ये नंबर डालना होगा, जो कि हम लोग ने एप्लीकेशन में, हाँ, ये जो हम लोग ने मोबाइल के ऐप में देखा था इंस्टॉल होने के बाद, जो आपके स्क्रीन पे है। ओके, सो यहाँ पे और एक सेटिंग आपको पहले ही करनी होती है, जो कि है ये तीन डॉट दिख रहे हैं, यहाँ पे क्लिक करना है। सेटिंग में जाके आपको थर्ड वन ऑप्शन दिखेगा कैमरा। ओके, सो ये ओके, कैमरा पे क्लिक करना है आपको। कैमरा पे क्लिक करोगे तो पूछा जाएगा कि कौन सा कैमरा आपको यूज़ करना है, बैक या फ्रंट। तो यहाँ पे आप फ्रंट बैक सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे यहाँ पे मैं फ्रंट कैमरा इस्तेमाल करने वाला हूँ। सो फ्रंट कैमरा सिलेक्ट हो चुका है। अगेन आपको बैक में आना है, ठीक है। बैक में आने के बाद फिर से आपको वो आईडी और पोर्ट नंबर दिखने वाला है, जो आपको डालना होगा आपके कंप्यूटर के software में। ओके, यहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया वाईफाई कनेक्शन, आईपी डाल दिया है, उसके साथ मैंने पोर्ट नंबर भी डाल दिया और वीडियो और ऑडियो दोनों चीज़ मैंने अनेबल कर दी। अगर आपको ऑडियो नहीं चाहिए तो ऑडियो आप ऑफ कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे मैंने दोनों एक्टिवेट रख दी, कर दिए। यहाँ पे सिंपली स्टार्ट पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं स्टार्ट स्टार्ट पे क्लिक कर दूंगा, आप देख सकोगे कि इसका वीडियो जो है वो चालू हो जाएगा। इस तरह से मेरी हालत आप देख सकते हो। लेकिन ये भी एक अच्छा टेक्निक है स्पेशली यूट्यूबर के लिए, जिसके थ्रू जो है यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ आप देख सकते हो, मैंने कैप डाली हुई है, लेकिन ये जो कैमरा माइक देख रहे हो जो कि यहाँ पे आ, मेरे कैप के नीचे आ रहा है। तो वो जो है क्यों? क्योंकि मेरे ऊपर जो एक फ़ैन चल रहा है तो उसका जो आवाज़ है या फिर जो हवा लगती है माइक पे उससे नॉइस होता है तो आपको वीडियो सुनने के लिए दिक्कत आ सकती है। तो उसके लिए ये एक टेक्निक है। तो कैप का जो फ्लैप है वो स्पीकर माइक के ऊपर आ गया, जिससे कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं आएगा, कोई भी नॉइस नहीं होगा और आपका काम जो है अच्छी तरह से हो भी पाएगा और आपको गर्मी भी नहीं लगेगी। ओके, तो इस तरह से आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हम लोग इसे मिनिमाइज़ कर देते हैं। पहले चेक करेंगे कि ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। जैसे कोई तो एक टूल देखेंगे, जैसे कि ऑनलाइन क्लासरूम के लिए बहुत ही फेमस टूल है जो कि है गूगल का, गूगल मीट करके। मेरा ये काम यहाँ पे आपको गूगल मीट सिखाना नहीं है, सिर्फ आपका एंड्रॉयड फ़ोन जो है उसे webcam की तरह किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हो ये देखना है। तो इसके लिए एक ऐप इस्तेमाल कर सकते हैं आप, कोई भी ऐप इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे कि ये गूगल मीट हो गया, हैंगआउट हो गया, या फिर जूम इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत सारे यहाँ पे एप्लीकेशन अवेलेबल है। तो यहाँ पे आपको मीटिंग स्टार्ट करते वक्त कुछ तो नाम देना होता है, जैसे यहाँ पे मैं acg tutorial लिख दूँ। Okay, then continue. Okay, continue पे क्लिक कर दिया है। यहाँ पे ये सॉफ्टवेयर में क्या होता है कि आपको आपका webcam रहेगा तो डिस्प्ले में आ जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हो काम करना चालू कर दिया है। यहाँ पे ऑडियो भी काम कर रहा है, सो ऑडियो को ऑफ करना है तो यहाँ से आप ऑफ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं सिंपल क्लिक कर देता हूँ तो ऑडियो ऑफ हो गया है। ओके, और एक इसकी अच्छी बात ये है कि अगर आपका मोबाइल का बैटरी बचा, ये ऐप जो है मोबाइल का ऐप, ये आपकी बैटरी बचाता है, क्योंकि क्या कर रहा है ये बैक एंड में भी चालू रहता है। आप देखोगे तो खुद का मोबाइल इस्तेमाल करोगे तो स्क्रीन जो है पूरा ब्लैंक हो गया है, लेकिन फिर भी वीडियो जो है दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे आप वीडियो अनेबल डिसेबल भी कर सकते हो। तो मेरा काम जो था वो हो चुका है। मैंने आपको बता दिया कि किस तरह से आप अपने मोबाइल में और आपके मोबाइल के थ्रू कोई भी कोई भी मोबाइल रहने दो, कोई भी एंड्रॉयड का वर्जन रहने दो, उसका इस्तेमाल करते हुए किस तरह से कोई भी फ़ोन को आप एज अ वेब कैमरा और एक ऑडियो डिवाइस की तरह इस्तेमाल कर सकते हो। सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत होती है आपको, एक सॉफ्टवेयर, एक ऐप जो है आपको मोबाइल में डालना है और दूसरी जो चीज़ है वो है सॉफ्टवेयर जो आपको कंप्यूटर में इंस्टॉल करनी होती है। ओके, सो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।